हेलो फ्रेंज, वेलकम टे ट्वेंटीफोर नॉलेजे, ओफिशल यूटूब चैनल, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे घ्रह मंत्राले, मिनिस्ट्री ओफ हॉम अफेर्स की नियू रिक्रिमेंट नॉटिफिकेशन के बारे में, तो फ्रेंज से यहां पर जो यह नॉट कर सकते हैं, इस वेकेंसी या नॉटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में, जोवरासा.ड़कॉम पर जहां पर जाकर आप इसकी डेटेल्स को चैक आउट कर सकते हैं, अगर आप एपलिकेबल हैं, अगर आप एलिजीबल ह चाहते हैं, तो आप इसमें ऑनलाइन अपलाए कर पाएंगे, बात करेंगे यहाँ पर इस वीडियो में IB ACIO Tech Requirement 2023 नॉटिफिकेशन के लिए, और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट से मिल सकें, तो सबसे पहले देखिए जो नॉटिफिकेशन है, यह फ्रेंज से एंप्लोमेंट नुउस्पेपर में से रोजगार समाचार में जारी की गई है, अभी आपको जो अपडेट है, इसके ओफिशल जो वेबसाइट है, वहाँ पर देखने को आपको नहीं मिलता, क्योंकि फेंज जो नॉटिफिकेशन है, वो अभी उनली सिर्फ एंप्लोमेंट नुउस्पेपर में से रोजगार करें लेके, जो साइट होती है, उस पर आपको देखने को मिलता है, अब आपको न पर देखने को और जो भी रिक्वार्मेंट है, अप्लाइ करने से पहले वो आप चेक कर लें, इंटलिजेंस ब्यूरो, मिनिस्ट्री ओफॉर्म अफेर्स, गर्रॉर्मेंट आफ इंडिया की ये वेकेंसी है, असिस्टेंस सेंटल इंटलिजेंस ओफिसर ग्रेट टू टैक 2023 के लिए, इसके लिए फैंस से यहाँ पर आपसे कहा गया है, जो भी कैंडिट है, ग्रेजुएट कैंडिट है, इंडिया नेशनल कैंडिट है, वो आविदन कर सकते हैं, साथ में आपके पाए क्वालिफाई जो कटव मार्क्स है, वो गेट 2021-2223 के अकोडिंग काउंट किय जाएगा, अब यहाँ पर जो वेकेंसी है, यह कंप्यूटर साइंस और इंफोर्मेशन टेकनलोजी में 79 पोस्ट है, और आपके एलेक्ट्रोनिक्स और कम्मिनिकेशन में 147 पोस्ट आपकी यहाँ पर रहेंगी, डिस्क्रिप्शन की बात करें, इस पोस्ट की तो जो आपक पोस्ट है, यह जनरल सेंटरल सर्विस ग्रूप सी नौन गैजेट, नौन मिनिस्ट्रियल पोस्ट है, पेस के लेवल साथ का आपको यहाँ पर मिलता है, जिसमें आपको 44,900 से 1,42,400 रुपे, पे मैट्रिक्स आपको मिलेगा, जो की साथ में फ्रेंस सेंटरल गवर्मेंट क सब आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं, जिसकी जनकारी आपको यहाँ पर दी गई है, इसके बाद फ्रेंसर नीचे आपको बताया गया है, जो एन्वल इंक्रिमेंट है, वो भी आपका होगा, मैडिकल फैसलेटीज आपको और आपके फैमिली मेंबर्स को मिलेगी, LTC फैसल जो ग्रेड टू टेक की जो वेकेंसी है, कम्प्यूटर साइंस और इंफोर्मेशन टेक्नलोजी में इसमें 79 वेकेंसी है, जिसमें जनरल में 32, EWS में 8, OBC में 25, 11, SC में और 3, ST में वेकेंसी रहेंगी, इसमें आपसे कहा गया है, रिजर्विशन आप जो वेकेंसी है, वो OBC, SC, ST, EWS और एक्सर्विसमें सभी केंडियेट के लिए रहेगा, अब Essential Qualification क्या है, मतलब कौन-कौन इसमें आविधन कर सकता है, तो केंडियेट के पास फ्रेंस से Qualifying Cut-Off Marks के लिए, गेट 2021 या गेट 2022 या गेट 2022 या आपका Electronics and Communication में जो की Gate Code EC है, या Computer Science and Information Technology में जिसका Gate Code है CS, या आपके पास होना चाहिए, साथ में BE या BTEC की डिगरी आपके पास होनी चाहिए, Electronics और Electronics and Telecommunication में या Electronics and Communication में या इसके लावा Electrical and Electronics में या आपके पास है Information Technology या Computer Science में या Computer Engineering या Computer Science in Engineering में तो आप इसमें आविधन कर सकते हैं, अगर आपके पास BE, BTEC के अलावा अगर आपके पास Master Degree in Science है, जो की Electronics या Physics with Electronics या Electronics and Communication या Computer Science या Computer Science या आपके पास Master Degree है Computer Application में तो भी आप इसमें आविधन कर सकते हैं, तो या तो आपके पास Master Degree हो Science में या BE, BTEC हो Relevant Field में तो आप इसमें आविधन कर पाएंगे, और साथ में आपके पास Gate का Valid Scorecard भी होना चाहिए, जो की Gate 2021, 222 से 23 का इन में से कोई भी हो, Age Limit जो है वो 18 से 27 साल रहेगा, और ये 12 जनवरी 2024 को काउंट के जाएगा, तो जो Cut-Off Date है Age Criteria के लिए वो 12 जनवरी 2024 है, Service Liability की बात करें तो All India, Service Liability आपकी रहती है, तो आपको यहाँ पर Anywhere in India वर्क कर सकते हैं, तो ही आप इसमें अपलाए करें, इसके बाद यहाँ पर आपसे कहा गया है, जो PH Candidate है, इन Categories के उनको अपलाए करने की ज़र्त नहीं है, उनके लिए वेकेंसी नहीं है, Scheme of Exam क्या रहेगा, तो यहाँ पर एकी Scheme of Exam की बात कर लेते हैं, तो फ्रेंसे Candidate, 10 Times the Number of Vacancies, तो मरला जितनी वेकेंसी हैं, उसके 10 Times Candidates को Shortlisted किया जाएगा, Basis of Gate Score Card, जो की Qualifying Cut-Off Marks रहेंगी 2021, 2230 के, उनको directly बुलाए जाएगा इंटरिव्यू के लिए, तो Gate Score है, 1000, इंटरिव्यू मार्क्स हैं, आपके 175, इंटरिव्यू फ्रेंसे जो होगा, वो दो पेरामीटर्स में आपको चेक किया जाएगा, subject knowledge in relevant field, और आपकी communication skill के बेसिस पर तो यहाँ पर फ्रेंस, जो भी merit list त्यार की जाएगी, वो basis of candidate, जो combined marks, उप्टेर आप करेंगे, gate examination में और इंटरिव्यू में उसके बेसिस पर आपका होने वाला है, candidate appearing in interview will be required to appear in a psychometric aptitude test, तो फ्रेंस, आपको यहाँ पर यह test है, इसमें भी आपको यहाँ पर आपेर होना प 2023 को, last date जो apply करने की है, वो 12 जनवरी 2024 आपकी रहेगी, application fees भी आप 23 December से 12 जनवरी 2024 तक जो है, फिल कर सकते हैं, examination fees and payment आपका क्या लगेगा, तो यहाँ पर देखे दो components आपको बताएगे हैं, जैसे सभी candidate जो है, उनको requirement processing charge देना होगा, अब requirement processing charge क्या है, वो है 100 रुपी, जो क जब 100 रुपे exam fees और 100 रुपे requirement processing charge, बताब 200 रुपे देना होगा, male candidate को, general EWS OBC category के, और बागी अधर candidate जो है, SC, ST या, ex-serviceman या female candidate किसी भी category की, उनको 100 रुपीज fees आपको pay करनी होगी, fees आप online mode में ही जमा करवाएंगे, इसके बाद, friends, यहाँ पर देखे, आपसे कहा गया है, जो भी candidate है, SC, ST या, female candidate है, ex-serviceman candidate है, उनको, friends, यहाँ पर छूट मिल जाती है, exam done fees आपकी यहाँ पर नहीं लगती, only requirement processing fees आपको देनी होगी, fees आप किसी भी bank के, mastercard, credit card, internet banking, UPI, SBA चलान के माध्यम से आप जमा करवा सकते हैं, इसके बाद, friends, second page पर चलते हैं, तो second page आ हो सकता है, और यहाँ पर जो last date है, आपके form submit करने की, मनला, fees submit करने की, वो 16 जनवाई 2024 रहे गया, अगर आप SBA चलान के माध्यम से payment करना चाहते हैं, उस condition में, इसके लाबा, fees एक बार पे करने के बार, आपको यह refund नहीं होगी, किसी भी condition में, और जो भी other information है, details है, जिसे की detail advertisement में जल्दी ही आपको available हो जाएगी, जैसे ही इसका link activate होगा, closing date जो है, वो 12 जनवारी 2024 आपकी यहाँ पर रहेगी, तो यह notification में आपको जानकारी प्रोवाइट की गई है, जो कि इसका short notice है, तो यहाँ पर देखिए, कोई भी exam आपका नहीं होगा, आपका सिर्फ only interview gate qualify होना जरूरी है, 2021, 22 और 23 का gate scorecard है, वो आपके पास होना चाहिए, और बाकी की जानकारी फ्रेंस, आपको इसकी official notification को खुद भी पढ़कर भी check कर सकते हैं, मैंने सारी जानकारी आपको jobrasa.com पर provide कर दी है, वहाँ पर जाकर भी details को verify आप चेक कर सकते हैं, अगर आपको हमा अपडेट्स आपको लगातार मिल सके, तो लाइक सब्सक्राइब में जरूर कीजिए, बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहे हमारे साथ, देखते रहे हमारा यूटीब चनल, last things for watching.